नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel EduHub online classes में। आज दोस्तों हम देखेंगे कोरोना के वजह से बच्चों पे क्या इफेक्ट पड़ा है। चौदह माह का घरवास खत्म हो रही है बच्चों की स्कूल जाने की आस। देखो दोस्तों, कोरोना के चलते पिछले साल भी स्कूल बंद ही था और इसी साल भी स्कूल ऐसे ही हुआ है। इसीलिए चौदह माह से बच्चे, इस साल तो सिर्फ दो महीने ही बच्चे स्कूल गए हैं और, और इसको वापस से लॉकडाउन लगा दिया गया और पिछले साल भी पूरा बंद था। तो चौदह माह से बच्चे घर पे हैं और इसके कारण उनकी स्कूल जाने की जो आस है वो ख़त्म हो गई है। बच्चे पढ़ाई से पिछड़ते चले जा रहे हैं। राज्य के पिचासी पॉइंट आठ व जिले के दो पॉइंट सात लाख विद्यार्थी घरों में है लॉक। इससे देखो क्या क्या हुआ है दोस्तों। मजबूत हो रहा है ऑनलाइन शिक्षा का मंच। तो इससे दोस्तों बच्चों में पढ़ाई का जो है वो ऑनलाइन शिक्षा पर ज़्यादा जोर दिया गया है, क्योंकि स्कूल में पढ़ाया नहीं जा रहा था, इसीलिए ऑनलाइन शिक्षा पर ध्यान दिया गया है। और सरकार की तरफ से स्वास्थ्य की ही, को ही पहली प्राथमिकता दी गई है। परीक्षा ना होने से खत्म हुई प्रतिस्पर्धा, परीक्षा भी नहीं हुई और उन्हें प्रमोट कर दिया गया। इससे बच्चों के अंदर की जो प्रतिस्पर्धा है वो भी खत्म होती जा रही है दोस्तों। तो और स्वास्थ्य की चिंता के कारण पेपर नहीं करवाया जा रहा, बच्चों को नहीं पढ़ाया जा रहा, तो इससे बच्चों को नुकसान हो रहा है। बच्चे पिछड़ते जा रहे हैं पढ़ाई से, उनका स्कूल जाने का जो मन है वो कम होता जा रहा है और इससे जो हमारी आगे वाली पीढ़ी है, जो आने वाली पीढ़ी है, उनका भविष्य अंधकार में ही जाता हुआ दिख रहा है दोस्तों। तो ये कोरोना के साइड इफेक्ट है जो बच्चों पर बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रहे हैं और हमारे शिक्षा पर भारी पड़ रहा है दोस्तों। इस तरह की न्यूज़ पाने के लिए दोस्तों हमारे एडुहब ऑनलाइन क्लासेस से जुड़े और हमारे एडुहब ऑनलाइन क्लासेस को सब्सक्राइब करें दोस्तों। Thank you, have a nice day, bye bye.